नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YK online education में। उम्मीद है आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों, कल कनिष्ठ सहायक का पेपर होने जा रहा है और उसमें आपकी हिंदी जो है 25 नंबर की पूछी जानी है, तो बहुत स्कोरिंग है। अगर आपने ये 25 नंबर कर लिए तो इसका मतलब आपका सिलेक्शन काफ़ी नज़दीक है, तो आ, कह सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो, क्योंकि जो हिंदी में आपके 25 नंबर पूछे जाएंगे मैंने उसके अकॉर्डिंग ये जो practice set है वो तैयार किया है, जिससे कि आपको एक ओवरव्यू मिल जाएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी कि आपकी परीक्षा में हिंदी का जो प्रश्न पत्र है वो कैसा बनेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलिए सबसे पहला प्रश्न ले लेते हैं। ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? तो वर्णमाला जो कि सबसे कॉमन टॉपिक है और हर परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो इसलिए यहाँ से हमेशा प्रश्न बनते हैं। तो बताइए किन वर्णों के संयोग से बना है, क्योंकि ज्ञ क्या है, संयुक्त व्यंजन है और जो कि ज और यो के संयोग से बना है, यानी कि आधा ज और प्लस यो। तो कभी कभार आपके पास इस तरह से भी ऑप्शन बन जाएगा और लास्ट में अ, तो इस तरह से अगर आपके पास ऑप्शन दिया रहेगा तो वो भी सही माना जाएगा, क्योंकि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इस यो में कोई हलंत नहीं है, इसका मतलब इसके साथ स्वर जुड़ा हुआ है। लेकिन जब ये हलंत के साथ लिखा जाएगा तो इसका मतलब इसका स्वर अलग करके लिखा गया है। तो इस तरह से आप इसकी पहचान करोगे। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी। ठीक, चलिए दूसरा प्रश्न है हमारा, वर्ण के प्रथम व द्वितीय व्यंजन क्या कहलाते हैं? तो बताइए, वीडियो पॉज करिए। तो वर्णमाला वाले टॉपिक में मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया था कि पहला और दूसरा व्यंजन हमेशा क्या कहलाता है, अघोष कहलाता है, और तीसरा, चौथा, पांचवा जो है वो सघोष होता है, पहला दूसरा अघोष होता है। ठीक, पहला जो होता है वो अल्पप्राण होता है, ठीक है, दूसरा महाप्राण, तीसरा अल्पप्राण, ठीक है, चौथा महाप्राण। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर थर्ड हमारा क्वेश्चन है, आश्चर्य व्यक्त करने के लिए चिन्ह को पहचानो। यानी कि जब आप कोई वाक्य कहते हैं या कहीं पर आपको आश्चर्य व्यक्त करना हो तो आप वहाँ पर किस चिन्ह का प्रयोग करेंगे। तो आश्चर्य का मतलब जैसे कोई चीज़ हो गई तो हम, जैसे हमारे साथ कोई बात कर रहा है तो हम कहते हैं क्या, तो उसके आगे हम इस तरह के चिन्ह का प्रयोग करते हैं। ठीक है, आश्चर्य व्यक्त, तो इसको कहते हैं विस्मय, विस्मयादि बोधक चिन्ह। ठीक है, तो यहाँ पर भी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए चौथा प्रश्न ले लेते हैं, किसी कठिन शब्द का अर्थ स्पष्ट करने के लिए किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? देखो जब भी कोई कठिन, जैसे कोई हम कठिन शब्द यहाँ पर लिख लेते हैं और उसके आगे हम एक ब्रैकेट का प्रयोग करते हैं, उसमें हम उस शब्द को लिख लेते हैं, यानी कि उसका अर्थ लिख लेते हैं या उसको समझाने के लिए हम ब्रैकेट का प्रयोग करते हैं, कोष्टक का प्रयोग करते हैं और उसके अंदर उस चीज़ को लिख लेते हैं। तो यहाँ पर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि जो चीज़ हमने बाहर लिखी है उसी को हम कोष्टक के अंदर भी देखते हैं, यानी कि उसको सरलीकृत किया जाता है, उसको समझाने के लिए हम क्या करते हैं, उसका अर्थ प्रकट करने के लिए हम उसे क्या करते हैं, ब्रैकेट के अंदर या कोष्टक के अंदर लिख लेते हैं, ठीक, जबकि दोनों का अर्थ एक ही होता है। तो इस तरह के जहाँ पर प्रयोग होते हैं वहाँ पर कोष्टक का हम क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं, ठीक। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे, पांचवा प्रश्न है हमारा, इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है? तो जैसे मैंने आपको संधि भी बहुत अच्छे से पढ़ाई हुई है और जब मैंने ट्रिक आपको बताई थी कि जिस शब्द के बीचों बीच य और वो आपको नजर आए बीचों बीच, ठीक है, तो वहाँ पर सीधी सी बात है यहाँ पे यण संधि होती है। तो इति धन आदि इसका संधि विच्छेद हो जाएगा और य आपको यहाँ पे प्राप्त हुआ तो इसलिए यहाँ पे कौन सी हो जाएगी, यण संधि हो जाएगी। छठा प्रश्न है हमारा, पवन शब्द में कौन सी संधि है? बहुत अच्छे से अयादि संधि मैंने पढ़ाई थी और अयादि संधि क्या है, संस्कृत की संधि है और यहाँ पे आपको इसका आंसर मिल गया होगा, पोधन अन इसका संधि विच्छेद होता है। कभी कभार आपको संधि विच्छेद भी पूछ लिया जाएगा, ठीक है। तो पोधन अन इसका संधि विच्छेद हो जाएगा और इसका जो राइट आंसर है इसमें कौन सी संधि है, अयादि संधि है, ठीक। वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आपका यदि कोई भी डाउट यहाँ से बन रहा हो तो। अगला सातवां प्रश्न ले लेते हैं, निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द कौन सा है? रहित का मतलब जिसमें उपसर्ग नहीं लगा हुआ हो, जो उपसर्ग विधि से नहीं बना हुआ है। तो देखो सुयोग, तो योग शब्द में सु उपसर्ग जुड़ा तो ये क्या बन गया, सुयोग बन गया। दूसरा है विदेश, तो देश एक शब्द है, देखो मूल शब्द निकाल दो और उसमें फिर देख लो कि उपसर्ग है या प्रत्यय है, ठीक है। तो देश क्या है, मूल शब्द है, उसमें वी उपसर्ग जुड़ गया तो ये भी क्या है, उपसर्ग विधि से बना है, दोनों के दोनों क्या है, उपसर्ग विधि से बना है। योग शब्द में सु जुड़ गया तो सुयोग हो गया, है ना। देखो अधिक शब्द में अति उपसर्ग जुड़ गया तो क्या बन गया, अत्यधिक बन गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अगर हम रेस को अलग करें और हम कहें कि इसमें सु उपसर्ग है तो ये क्या हो जाएगा, रेश क्या है, एक निरर्थक शब्द यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। तो सुरेश जो शब्द है यहाँ पे उपसर्ग रहित शब्द है, यानी कि इसमें कोई उपसर्ग नहीं लगा हुआ है, ठीक है। तो इसका आंसर डी सही हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला आठवां प्रश्न है हमारा, गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? तो यानी कि गमन, अब आपको सबसे पहले सोचना है कि गमन का विपरीतार्थक यानी कि विलोम शब्द क्या होगा। तो गमन का मतलब होता है जाना और उसका विलोम क्या हो जाएगा, आना हो जाएगा। लेकिन आना को हमने गमन को क्या लिखना है, यहाँ पे इसमें उपसर्ग जोड़ करके उसको बनाना है, ठीक है। तो उप अगर हम गमन, अब चारों लगा के देख लीजिए, गमन उपगमन तो नहीं होगा, है ना, प्रतिगमन भी नहीं होगा और अनुगमन भी नहीं होगा। गमन का मतलब जाना, और अगर हम उसमें आ उपसर्ग जोड़ेंगे तो वो होगा आगमन, तो आगमन का मतलब आना। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये ट्रिक्स हैं जो आपको अपने आंसर तक पहुँचा सकती। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कृदंत प्रत्यय से बना है? तो बताइए कौन सा कृदंत है। कृदंत प्रत्यय क्या होते हैं? जो शब्द संज्ञा में जुड़ते हैं, क्रिया में जुड़ते हैं, वो कृदंत प्रत्यय होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मानवता, सामाजिक, मिठास या दिखावा, तो कौन सा हो सकता है? आप अपना आंसर लगाइए। बिल्कुल यहाँ पे डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। देखो ये सारे जो शब्द हैं ये इसमें लगे हुए हैं, सर्वनाम में लगे हैं, विशेषण में लगे हैं, ठीक है। तो देखो देखना एक क्या है, क्रिया है, ठीक है, और देख धातु है और उसमें जब आवा प्रत्यय लग गया, दिख धातु में आवा प्रत्यय लग गया तो ये क्या बन गया, दिखावा बन गया। तो ये क्या है हमारा कृदंत प्रत्यय है, ठीक। चलिए बाकी सब क्या है, तद्धित प्रत्यय से बने हुए शब्द हैं, मानवता, मिठास, सामाजिक, ठीक। चलिए इसके बाद माफ़ कीजिएगा, इसके बाद अगला हमारा दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्धित प्रत्यय से बना है? अब देखो पहले कृदंत था, अब तद्धित प्रत्यय। तो तद्धित प्रत्यय क्या होते हैं? संज्ञा सर्वनाम इनमें लगने वाले, और कृदित कृत प्रत्यय क्या थे, धातु में लगने वाले थे, ठीक है। और तद्धित प्रत्यय क्या होते हैं, संज्ञा सर्वनाम विशेषण इनमें जो शब्द लगते हैं, जिन जो इन शब्दों में प्रत्यय लगते हैं उन्हें तद्धित प्रत्यय कहते हैं, और तद्धित प्रत्यय से बनने वाले शब्दों को तद्धितांत कहते हैं, ठीक है। तो देखो तैराक, मिटाना, दुधारू या लिखना। तो देखो आ, लिख लिखना यहाँ पे क्या है, लिख धातु है, और लिख धातु में आ, यहाँ पर हमें पूछ रहा है तद्धित प्रत्यय से बना है, ठीक है। तो देखो सिर्फ यहाँ पर एक शब्द है जो तद्धित प्रत्यय से बना हुआ है, तो कौन सा है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखो दुधारू, देखो तैरना, तैर धातु है, ठीक है, इसमें तैरा आक प्रत्यय जुड़ा तो ये तैराक बन गया, ठीक है। मिट धातु है तो मिट धातु में आना प्रत्यय तो मिटाना हो गया। लिख धातु में आना प्रत्यय तो लिखना, ठीक है। लेख धातु में आ, ये तो सारे क्या हैं, कृत प्रत्यय से बने हुए शब्द हैं। तो यहाँ पे दुधारू आप देख पा रहे हैं, जहाँ पे विशेषता आपको किसी चीज़ की, जैसे कहते हैं ना दुधारू गाय, तो गाय की विशेषता क्या है, ये विशेषण है दुधारू, ठीक है। तो सीधे से आपको पहचान करनी है, यानी कि कोई भी शब्द आपके पास दिया हुआ है तो उसके आगे कोई शब्द जोड़ दो जो उससे मिलता, जो उससे सार्थक शब्द बने, तो इससे आपकी पहचान हो जाएगी। तो गाय क्या है, दुधारू है, यानी कि ये एक विशेषण शब्द बन गया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। अगला हमारा ग्यारहवां प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार वर्तनी पूछी जाती है। तो परीक्षा ऐसे तो नहीं होता है, परीक्षा भी नहीं होता है, परीक्षा भी नहीं होता है, परीक्षा सही आंसर हो जाएगा, ठीक।
चलिए अगला प्रश्न ले लेते हैं। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो फिर से आपको बताना है कि इनमें से एक शब्द शुद्ध है, कौन सा है? यहाँ पर एक ही शब्द जो है वो सही है, कौन सा? बी वाला, ठीक है। अनुग्रहित ऐसे लिखते हैं, ध्यान रखिएगा। देखो जब चार ऑप्शन आपके पास सेम होते हैं ना तो फिर वहाँ पे बहुत टफ हो जाता है आपको सही आंसर तक पहुँचने में, लेकिन आपको ध्यान रखना है, इसको आप ध्यान से देखिए, दस बार लिखिए और प्रैक्टिस कीजिए इस शब्द को लिखने की, क्योंकि ये अक्सर पूछे जाने वाले शब्द हैं। तो अनुग्रहित ऐसे लिखते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न ले लेते हैं। तेरहवां हमारा प्रश्न है, पत्थर की लकीर होने होने का अर्थ है। तो पत्थर की लकीर होना ये एक मुहावरा है। तो क्या है पत्थर की लकीर होना का मतलब होता है अमिट हो जाना। पत्थर की लकीर कभी मिटती नहीं है ना, तो इसलिए इसे कहते हैं अमिट होना, ठीक है। चलिए चौदहवां प्रश्न है, डोरे डालना। तो डोरे डालने का मतलब क्या होता है? प्रेम में फंसाना, किसी को फंसाना कहते हैं ना, डोरे डाल रही है या डोरे डाल रहा है, तो इसका मतलब क्या होता है? प्रेम में फंसाना। तो डाल डाल में पात पात का अर्थ अभी क्या है? लोकोक्ति है, ठीक। तो इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है, जल्दी से बताइए आपका आंसर। बिल्कुल चालाकी का उत्तर चालाकी से देना, कहते हैं ना कि तू डाल डाल तो मैं पात पात, तो इसका मतलब क्या होता है कि चालाकी का उत्तर चालाकी से, जो जैसा होता है ना उसको वैसा उत्तर देना, ठीक। तो इसका आंसर बी हो जाएगा, है ना। सोलहवां हमारा प्रश्न है, सूर्य का पर्याय शब्द है। तो बहुत बार पर्यायवाची भी पूछे जाते हैं और जो सूर्य है ना ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा जाए। सुधांशु, द्विरद, पतंग या त्रिदश। तो यहाँ पे जो पतंग है वो सूर्य का पर्यायवाची है, ठीक है। चलिए सत्रहवां प्रश्न हमारा है, सूर्य का पर्यायवाची है। फिर से आपको सूर्य का पर्यायवाची पूछ लिया जा रहा है। तो देखो भास्वर तो नहीं है, मार्तंड, प्रकाश या तेज। तो यहाँ पर सीधे सीधे जो मार्तंड शब्द है वो सूर्य का पर्यायवाची है, ठीक, और बाकी नहीं है। अगला अठारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रभावी का विलोम नहीं है पूछ रहा है। तो सबसे पहले तो मैं आपको यही बताती हूँ कि जब भी आपके पास क्वेश्चन जो होते हैं ना उनको आप दो से तीन बार ज़रूर रीड करिएगा, क्योंकि कई बार हम पढ़ने में गलती कर देते हैं और फिर हमारा आंसर भी गलत लग जाता है। तो इसलिए पढ़ने की कोशिश करिए शुद्ध, साफ, सही। और देखो यहाँ पे नहीं पूछ लिया जा रहा है ना कि तो प्रभावी कौन सा शब्द प्रभावी का विलोम नहीं है पूछ रहा है। तो देखो प्रभावी, अप्रभावी, अ का मतलब नहीं, प्रभावी यानी कि जो प्रभावी नहीं है तो ये तो सही लग रहा है। निष्प्रभावी यानी कि जिसका कोई प्रभाव न पड़े तो निष्प्रभावी भी सही लग रहा है। अप्रयुक्त या प्रभाव शून्य, तो देखो प्रभाव शून्य यानी कि प्रभाव क्या है, जीरो है, कोई प्रभाव नहीं पड़ना, तो ये भी सही लग रहा है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि जो अप्रयुक्त शब्द है ना वो प्रभावी का विलोम नहीं है, ठीक। चलिए अगला हमारा प्रश्न है उन्नीसवां, निम्नलिखित में कौन सा पाश्चात्य शब्द का विलोम है? तो पाश्चात्य का देखो यहाँ पे परिष्कृत, पारदर्शी, पौरस्य या पुलस्य, पुलस्त दे रखा है ना। तो देखो कभी-कभी आपको पौरस्य दिया रहेगा और कभी आपके पास पौवार्त्य दिया रहेगा, ठीक है, पौवार्त्य, तो ये दोनों सही हो जाएंगे, ठीक है। अगर इस पौरस्य की जगह पौवार्त्य भी दिया रहेगा तो भी सही हो जाएगा, है ना, दोनों एक ही है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। बीसवां प्रश्न है, वीर पुत्र को जन्म देने वाले, तो ये अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हम हमने इसको बनाना है। तो वाक्यांश के लिए एक शब्द जहाँ पर बनता है तो उसके लिए कहते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द, इसमें क्या आ जाएगा, वीर पुत्र को जन्म देने वाली, तो उसको कहते हैं वीर प्रसू, ठीक है, वीर पुत्र को जन्म देने वाली। फिर अगला है इक्कीसवां प्रश्न, शक्तिशाली, दयालु, शांत, धीर और योद्धा नायक के लिए एक शब्द है। यानी कि जिस व्यक्ति के अंदर जो शक्तिशाली भी है, दयालु भी है, शांत भी है, धीर भी है, यानी कि धीरज रखने वाला, और योद्धा भी है, ठीक है, तो ऐसा नायक जो है उसे क्या कहेंगे। जैसे मान लो कोई मूवी चल रही है, उसमें कोई व्यक्ति है जो हीरो है, वो शक्तिशाली भी है, दयालु भी है, शांत व्यक्ति भी है और धीरज रखने वाला भी है, योद्धा भी है, ठीक है, तो उसको हम कहेंगे धीरोदात्त। जैसे भगवान राम, तो देखो भगवान राम के अंदर शक्तिशाली भी थे, वो दयालु भी थे, शांत भी थे, धीरज रखने वाले भी थे और योद्धा भी थे, ठीक है। तो ये सारी विशेषताएं किसकी हैं, भगवान राम की हैं। तो इसीलिए राम जो है किस कैटेगरी में आते हैं, धीरोदात्त। ऐसे जिस जिनके अंदर ऐसी विशेषताएं पाई जाती है ना, उन्हें हम कहते हैं धीरोदात्त, ठीक है। और धीरोदत्त अलग है, धीर ललित अलग है, इनकी अलग कुछ विशेषताएं अलग होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। उम्मीद है आप लोग समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। वह नायिका जो अपने पति के परदेश में होने के कारण दुखी हो, तो अब देखो वह नायिका जो आपने देखा होगा कई बार कई मूवियाँ चलती हैं, कई नाटक आपने पढ़े होंगे, तो उनमें क्या होता है, कोई नायिका है जिसका पति क्या है विदेश चला गया, तो उसको कहते हैं वियोगिनी, ठीक है। वो वियोग में क्या हो रही है, तड़प रही है, रो रही है, है ना, दुखी है, तो इसको कहेंगे हम वियोगिनी, ठीक। चलिए इसके बाद अगला है, निम्न में से कौन सा शब्द जापानी भाषा का है? बहुत इंपॉर्टेंट है, विदेशज शब्द, देशज शब्द, तत्सम तद्भव, ये सब आपके पास पूछे जाते हैं, तो उन्हीं से मैंने ये क्वेश्चन लिया है। तो देखिए विदेशी आपको बताना है, विदेशज शब्द के अंदर जो जापानी भाषा का इनमें से एक शब्द है वो कौन सा है? तो यहाँ पर जो आपका रिक्शा शब्द है वो क्या है, जापानी भाषा का शब्द है, ठीक, ध्यान रखिएगा। चौबीसवां हमारा प्रश्न है, कौन सा शब्द फारसी भाषा का है? अब आपको बताना है फारसी भाषा का यहाँ पे कौन सा है, एक ही शब्द है जागीर, ठीक है, ये क्या है, फारसी भाषा का शब्द है। अगला और लास्ट प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अरबी भाषा का नहीं है पूछ रहा है, ठीक है। मैंने कि तीन अरबी भाषा के शब्द हैं और एक नहीं है, तो कौन सा नहीं है? बिल्कुल संस्कार जैसे दिखने में ही आपको लग रहा है, थोड़ा भारतीय शब्द लग रहा है, तो ये लायक भी है, किला भी है और नशा भी है, ये सब अरबी भाषा के हैं। और संस्कार क्या है? संस्कृत भाषा का शब्द है, ठीक है। संस्कृत कहें या हिंदी का तद्भव कहें, ये हमारा शब्द हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये आपके हो गए 25 प्रश्न। तो कुछ ऐसा ही आपका पेपर आएगा, ये आप मान के चलिए। बिल्कुल आपका जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ही मैंने ये प्रश्न पत्र तैयार किया है और जो 25 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, बिल्कुल ऐसे मैं ये तो नहीं कहूँगी कि यही प्रश्न रिपीट होंगे, लेकिन ये मान के चलिए कि ऐसे ही प्रश्न आपके पास पूछे जाएंगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आप, आपको ज़रूर इससे हेल्प मिली होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए। आपका कोई भी डाउट हो अगर यहाँ से या हिंदी के किसी भी टॉपिक से, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं आपकी समस्या का समाधान ज़रूर करूँगी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ध्यान रखिए। और जिन लोगों का भी कल कनिष्ठ सहायक का पेपर है उनके हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं हैं। आप लोग अपना पेपर अच्छा करेंगे ऐसा हमारा विश्वास है, ऐसी हमारी प्रार्थना है। तो चलिए बढ़ते हैं, आ, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।